सबसे पहले नापाक फौज को वहां से भागना पड़ेगा पीछे, फिर वहां पे डायलॉग बाजी करना, हम ये कर देंगे, हम ये कर देंगे, फलाना कर देंगे। अरे भाई, जहां से खतरा है, रोज तुम्हारे गाजर मूली की तरह तुम्हारे बंदे काटे जा रहे हैं, चबा के थूक देते हैं वो लोग। तो भाई तुम तुम गलत जगह डायलॉग मार रहे हो, तुम्हें इंडिया से कोई थ्रेट नहीं है, तुम्हें थ्रेट जहां से है वहां पे जाकर डायलॉग मारो ना, ड्यूरंड लाइन पे कि तालिबान देख लूंगा तुझे, जाके बोलो तालिबान को देख लूंगा तुझे, फिर वो बताएंगे देख लेगा। हम तो कुछ कर ही नहीं रहे यार, चुपचाप बैठे हुए। हमें अपनी इकोनॉमी देखनी है, हमने अपने लोग देखने हैं, फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है, हमें उसको थर्ड लार्जेस्ट बनाना है, ये हमारा एम है।
जय हिंद, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर एक और लेटेस्ट वीडियो में। दोस्तों, पाकिस्तान में अब जिस तरह की हालात हो चुकी है उससे लोगों का ध्यान भटकाने के लिए पाकिस्तान की मौजूदा सरकार और पाकिस्तानी आर्मी तरह तरह के प्रोपेगेंडे करने की कोशिश कर रही है। लेकिन दोस्तों, जहां कहीं भी आटा बंट रहा है वहां पर लोगों की जान भी जा रही है और पाकिस्तान में हालात आए दिन भयानक से भयानक होते हुए जा रहे हैं और पाकिस्तानी मीडिया में भी कोई उसकी सुध लेने वाला नहीं है। ज़्यादातर पाकिस्तानी मीडिया इमरान खान की पैरवी करने में लगा हुआ है। वहीं पर दोस्तों, पाकिस्तानी सरकार भी चाहती है कि लोगों का कहीं ध्यान भटका दिया जाए और पाकिस्तानी आर्मी चीफ ने कल एक बार फिर से एक प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की और दोस्तों, भारतीय एलएसी पर आकर उन्होंने जिस तरह की भारत के खिलाफ भड़ास निकालने की कोशिश की है उस पर देखिए Major Gaurav Arya ने किस तरह से पाकिस्तानी आर्मी चीफ की जमकर क्लास लगाई है। दोस्तों, अफगान बॉर्डर पर भी पाकिस्तानी पिछले दिनों में सैकड़ों पाकिस्तानी मारे गए हैं और जिस तरह अफगान तालिबान पाकिस्तानियों को आए दिन सबक सिखा रहे हैं, जाना तो आखिरकार पाकिस्तानी आर्मी चीफ को वहां था, लेकिन इधर जो दो साल से बिल्कुल साइलेंट पड़े बॉर्डर पर आकर इस तरह की भड़ास देना यह सिर्फ पाकिस्तान के लोगों का ध्यान भटकाने के सिवाय और कुछ भी नहीं था। तो चलिए हम दिखाते हैं आपको एक बहुत ही बढ़िया और मजेदार वीडियो। इससे पहले वीडियो को लाइक कीजिएगा, प्लीज आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
अपने general Asim Munir, chief of army staff of the Pakistan army, ये लाइन ऑफ कंट्रोल पे गए और वहां पे दंदनाते हुए उन्होंने एक लेक्चर दे दिया जो कि हर आर्मी चीफ देता है, जिसकी जीरो औकात नहीं है, जीरो वैल्यू नहीं है, जीरो बटा जीरो बटा सन्नाटा। ठीक है, इन्होंने ये बोला है कि भाई पाकिस्तानी फौज तैयार है, किसी भी प्रकार के अगर एग्रेशन है दुश्मन की ओर से तो उसका मुंहतोड़ जवाब देने के लिए। ये सब लाहौरी हैं, लाहौरी चूरन, ये सारे के सारे लाहौरी एक जैसे हैं। इन्होंने वहां पे एक चूरन खिला दिया अपने ट्रूप्स को। ट्रूप्स भी इनके लाहौरी हैं, वो भी ताली पीट रहे हैं कि देखो चीफ साहब ने क्या बात कर दी। अरे बेवकूफों, अगर डायलॉग ही मारना है तो अपने वेस्टर्न बॉर्डर पे जाओ, ड्यूरंड लाइन पे जाओ जहां पे तालिबान है। हम तो तुम्हें कुछ कर ही नहीं रहे। हमारा जो लाइन ऑफ कंट्रोल है, साढ़े सात सौ किलोमीटर के आसपास का जो लाइन ऑफ कंट्रोल है, वो तो दो ढाई साल से शांत है। वहां पे तो गोली तो दूर, किसी ने पत्थर भी नहीं फेंका। लाइन ऑफ कंट्रोल में क्रॉस बॉर्डर जो हमारा चलता था, ऐसे गोलाबारी चलती थी, शेलिंग चलती थी, गोली चलती थी, वो तो दो ढाई साल से नहीं हुई है, वो तो शांत है बिल्कुल। फिर वहां पे डायलॉग बाजी करना, हम ये कर देंगे, हम ये कर देंगे, फलाना कर देंगे। अरे भाई, जहां से खतरा है, रोज तुम्हारे गाजर मूली की तरह तुम्हारे बंदे काटे जा रहे हैं। पिछले तीन महीने में मैंने कल ही कवर करा था कि 120 सवा सौ इनके पुलिस वाले मार दिए खैबर पख्तूनख्वा में। ये कौन मार रहे हैं? सरहद पार से तो आके मार रहे हैं तहरीक तालिबान पाकिस्तान वाले, मारते हैं अफगानिस्तान चले जाते हैं। ड्यूरंड लाइन पे तुमने फेंसिंग करी है, फेंसिंग लाइन को तालिबान ने बोला फेंसिंग लाइन कुछ नहीं है, ये तो च्युइंगम है, चबा के थूक देते हैं वो लोग। तो भाई तुम तुम गलत जगह डायलॉग मार रहे हो, तुम्हें इंडिया से कोई थ्रेट नहीं है, तुम्हें थ्रेट जहां से है वहां पे जाकर डायलॉग मारो ना ड्यूरंड लाइन पे कि तालिबान देख लूंगा तुझे, जाके बोलो तालिबान को देख लूंगा तुझे, फिर वो बताएंगे देख लेगा। हम तो कुछ कर ही नहीं रहे यार, चुपचाप बैठे हुए। हमें अपनी इकोनॉमी देखनी है, हमने अपने लोग देखने हैं, फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है, हमें उसको थर्ड लार्जेस्ट बनाना है, ये हमारा एम है, पूरा देश उसमें लगा हुआ है। ये जिहाद ऐसे कर देंगे और फिर लाल किले पे और ताजमहल, हम लोग ये सब बातें नहीं करते, हल्की बातें हैं, ये छोटी बातें हैं, ये सी कैटेगरी की बातें हैं, ये तो हम लोग करते नहीं इन बातों को। हम लोग फोकस्ड हैं इकोनॉमी पे, हम लोग एजुकेशन पे, हम लोग हेल्थ केयर पे, इंफ्रास्ट्रक्चर पे, इन चीज़ों पर। ये जिहाद फिहाद आप लोग लड़ो, फालतू की चूरन है जिहाद का ना, ये किसी और को खिलाना। अच्छा, या तो पाकिस्तानी आर्मी का चीफ अनपढ़ है या जाहिल है या कुछ है इसके साथ प्रॉब्लम। और मैं हर एक चीफ की बात कर रहा हूं, सिर्फ इसकी आसिम मुनीर की नहीं, इसके पहले वाले। कश्मीर की जो समस्या है उसका समाधान यूनाइटेड नेशंस का जो रेजोल्यूशन है उसके हिसाब से होना चाहिए, हम ये चाहते हैं। ये आसिम मुनीर ने कह दिया, यही बाजवा ने कहा था उसके पहले, ये बाजवा से पहले जो था उसने कहा था, उसके पहले, ये सारे के सारे एक ही डायलॉग मारते हैं। ये इसलिए मैं इनको जाहिल कहता हूं, इसलिए मैं इनको अनपढ़ कहता हूं, क्योंकि इन्होंने यूएन रेजोल्यूशन पढ़े नहीं है, जिसका हर एक 22 करोड़ में से 22 करोड़ पाकिस्तानी जिसकी कस्में खाता है कि यूएन कर, इनको बस बता दिया। पाकिस्तानी पढ़े लिखे तो है नहीं ज्यादातर लोग, बहुत कम लोग हैं पाकिस्तान में जो पढ़े लिखे हैं, और ज्यादातर मदरसे में पढ़ते हैं, तो इनको पता ही नहीं कि दुनिया में हो क्या रहा है। इनकी खास तौर से तालीम होती है खास किस्म की, बस उसी में ब्रेन वॉश रहते हैं पाकिस्तानी। ज्यादा पढ़े लिखी कौम है नहीं है, अच्छे लोग हैं, I am sure अच्छे लोग होंगे, लेकिन ज्यादा पढ़े लिखे नहीं है, इंटेलेक्चुअल उसमें कम मिलेंगे आपको पाकिस्तान में। सिंपल सी चीज है, आप यूनाइटेड नेशंस की वेबसाइट पर जाइए और रेजोल्यूशन को डाउनलोड करिए। रेजोल्यूशन की तीन शर्तें हैं। सबसे पहली शर्त है कि पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से पाकिस्तानी फौज वापस जाएगी और बिल्कुल खाली कर देगी, बिल्कुल खाली कर देगी। तो भाई साहब एक बात बताइए आसिम मुनीर भाई, आसिम भाई, let me call you Asim भाई, आप एक बात बताइए, आप पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में जा रहे हैं और वहां से डायलॉग मार रहे हैं और आप हवाला दे रहे हैं यूनाइटेड नेशन रेजोल्यूशन का, जिसकी पहली शर्त है कि पाकिस्तान को वो एरिया खाली करना है। आप क्यों नहीं करते फिर इतना यूएन रेजोल्यूशन, यूएन रेजोल्यूशन का सारे पाकिस्तानी इतना ढोल मजीरा पीटते हैं दिन रात कि यूएन रेजोल्यूशन और कश्मीरियों को ये, कश्मीरियों को, अरे जाहिलों तुम्हें पता भी है उस कागज में लिखा क्या है? तुम्हें पता भी है उसमें लिखा है पहली शर्त यह है कि पाकिस्तानी फौज और पूरा पाकिस्तान का जो सिस्टम है, वहां पे ब्यूरोक्रेसी है, वहां पे पूरी, वहां पे सब कुछ, सबसे पहले तुम पीछे जाओगे।
तुम पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और गिलगित बाल्टिस्तान को पूरी तरीके से खाली करोगे, और जब तुम उसको खाली कर दोगे फिर वहां पे इंडियन आर्मी दाखिल होगी एक खास फोर्स लेवल को लेके, जिससे कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन हो जाए। इंडियन आर्मी उस एरिया को टेक ओवर करेगी, उसके बाद वहां पे प्लेबिसिट होगा, वोटिंग होगी। अब पाकिस्तानी, इनका तो कुछ पता नहीं है, इनको कुछ नॉलेज तो है नहीं, इल्म है नहीं, ज्ञान है नहीं, कुछ पता नहीं है, अंगूठा टेक। अब ये क्या करते हैं पाकिस्तानी? पाकिस्तानियों ने बोला कि जो थर्ड स्टेप है ना उसको पहले कर दो। लड़की देखी नहीं, शादी हुई नहीं, बच्चे का एडमिशन कॉलेज में करवा दो पहले। लड़की देखी नहीं, शादी हुई नहीं, बच्चे का एडमिशन कॉलेज में करवा दो पहले। ये इनका, this is typical Lahori logic, मैं आपको बता रहा हूं, typical Lahori logic. United Nation के रेजोल्यूशन में हर एक पाकिस्तानी से बोलूंगा, आप लोगों की अंग्रेजी कमजोर है, आप लोगों को बहुत कम है जो पढ़ पाते हैं, और इसलिए मैं आपको ये बोलूंगा इसलिए कमजोर है क्योंकि आपके पूरे मुल्क में इतने सारे उर्दू के चैनल है, एक इंग्लिश का टीवी चैनल नहीं है आपके पूरी कंट्री में। Your entire country of Pakistan does not have a single English TV channel. और यूनाइटेड नेशन के रेजोल्यूशन है वो अंग्रेजी में, तो उसका उर्दू में, पंजाबी में, सिंधी में, जिस भी लैंग्वेज जो आपके कंफर्टेबल हो आप उसमें उसको ट्रांसलेट कराइए। और ट्रांसलेट करवाने के बाद सबसे पहले आप उसको पढ़िए पाकिस्तानियों को, उसमें लिखा क्या है, जिसकी कसम पाकिस्तान का बच्चा बच्चा खाता है। सबसे पहले नापाक फौज को वहां से भागना पड़ेगा पीछे, फिर जो इंडियन आर्मी है वो अंदर आएगी, फिर उसके बाद होगा बाद में जो होना है, ठीक है ना। अब इनका बजट कम हो गया पाकिस्तानियों का। पहले बाहर जाते थे भीख मांगने के लिए, अब भी जाते हैं पर कम लोग जाते हैं, अब ये अंदर ही अंदर भीख मांग रहे हैं। तो पहले जब ये चाहते थे कि अमेरिका जाके भीख मांगे, अब ये कह रहे हैं कि यार अमेरिका तो, अमेरिका का एम्बेसडर तो है इस्लामाबाद में, अमेरिका का एम्बेसडर है, चलो बगल में जाके उसी से भीख मांग लेते हैं। US ambassador to Pakistan Donald Blome Thursday assured Finance Minister Ishaq Dar that Washington would continue to help Islamabad unlock a long stalemated International Monetary Fund bailout. ठीक है, ये फाइनेंस मिनिस्टर गया, we need more resources and financing, the minister told the ambassador. देखो ये गया हैट इन हैंड जिसको कहते हैं ना, अपना कटोरा लेकर गया डेविड ब्लूम के पास, जो कि यूएस का एम्बेसडर है इस्लामाबाद में। बोला एम्बेसडर साहब, डेविड भाई, डेविड भाई आप एक मदद करिए हमारी, हमें जरा भीख दिलवा दीजिए आईएमएफ से। तो डेविड ने बोला कि हाँ, look into it, don't worry, हम कुछ करते हैं तुम्हारे लिए, हम कुछ करता है तुम्हारे लिए, हम देखेगा कि तुम्हारा क्या कर सकते हैं, हैं? जैसे वो पुरानी हिंदी पिक्चरों में वो टॉम ऑल्टर नहीं बोलता था, Bob Christo, Tom Alter and Bob Christo, हम देखेगा तुम आदमी के लिए हम क्या कर सकता है। तो यही इसने बोल दिया इसको, ये खुश हो गया। ये जो अमेरिकन हैं वो भी पाकिस्तानियों को ना इनकी बाहें मरोड़ रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तानियों ने अमेरिकन को बहुत बेवकूफ बनाया, बहुत बेवकूफ बनाया। जिहाद के नाम पे बहुत पैसे लूटे अमेरिकन से, अरबों की जेब काटी। अब अमेरिकन कह रहे हैं बेटा देखो आईएमएफ क्या है, what is IMF? IMF तो it's another name for the United States of America. IMF जो है it is another name for the United States of America. US control करता है, वेस्टर्न कंट्रीज कंट्रोल करती हैं। अब ये पाकिस्तान की धीरे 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 बाहें मरोड़ रही हैं, और जो हड्डियां हैं ना, ये कंधे का सॉकेट अब ये कट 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 टूट रहा है, हड्डियां मांस से अलग हो रही हैं, धीरे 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 इतना मोड़ रहा है और चीखें निकल रही हैं पाकिस्तान की। इसने भी इसको चाय बिस्किट खिलाए होंगे और इशाक डर को बोला इशाक भाई गो, हम देख लेंगे। और मैं अभी कह रहा हूं आपको, मैं आपको कह रहा हूं, जब से आईएमएफ ने बोला है कि आप अपनी शर्तें पूरी करो, और जब तक शर्तें, जब तक आईएमएफ पैसा देगा, एक्चुअली अभी तक आईएमएफ ने कोई फैसला नहीं करा है, आईएमएफ जो पैसा देगा और देगा जरूर, ऐसी बात नहीं कि पैसा नहीं देगा, पैसा जरूर देगा। जब तक आईएमएफ पैसा देगा पाकिस्तान को, कोई पाकिस्तानी जरा जज करे कि इस वक्त तक, यानी कि जब आईएमएफ ने बोला था कि तुम ये शर्तें पूरी करो हम तुम्हें पैसा देंगे, और जब एक्चुअली आईएमएफ ने पैसा दिया है इन द फ्यूचर जो भी दिन आएगा, उसके बीच में पाकिस्तान के ऊपर कितना ब्याज चढ़ा, पाकिस्तान के ऊपर कितना ब्याज चढ़ा, ये किसी ना किसी को सोचना चाहिए और पूछना चाहिए, तब पता लगेगा पाकिस्तान में हो क्या रहा है। आईएमएफ देगा पैसा, बेटा पैसा तो तुम्हें देगा आईएमएफ, पर तब देगा जब उस पैसे की वैल्यू हाफ से भी कम रह जाएगी, क्योंकि तुम्हें पैसा आज से दो महीने पहले चाहिए था, अब तो तुम्हें ऑक्सीजन चाहिए, तो जमीन आसमान का फर्क है। मांगो मांगो, मैं तो कह रहा हूं कि इसको फिक्सअप करना चाहिए। वाई अमेरिका? अमेरिका क्यों? इशाक डर और इसके जितने भी चेले चपाटे हैं पाकिस्तान में, जितने भी पाकिस्तानी भीख मांगने में एक्सपर्ट हैं, हर रोज चार पांच टीमें बनाओ और पांच एम्बेसीज को रोज आप अप्रोच करो। थोड़ा सा बेल्जियम से मांगो, थोड़ा सा आप इंग्लैंड से मांगो, थोड़ा सा फ्रांस से मांगो, थोड़ा सा इटली से मांगो, मांगते रहो सारे एम्बेसी से। और ये दो चार किलोमीटर के घेरे में तो हैं सबके सब पाकिस्तान में, सबसे मांगो और मांग मांग के मांग मांग के जब तक बिल्कुल दरवाजा खटखटाते रहो। तुम एक पैसा दोगे वो दस लाख देगा, गाना गाओ जोर जोर से, हो सकता है कोई ना कोई भीख दे दे तुम्हें, कुछ देगा, कोई पांच डॉलर, कोई दस डॉलर, कोई तो कुछ देगा, उससे ही तुम्हारी इकोनॉमी बढ़ जाएगी कुछ ना कुछ।
तो दोस्तों, किस तरह से आपने देखा होगा, यह पाकिस्तानी आर्मी की हमेशा से यही रणनीति रही है कि जिस तरह भारत का डर दिखाकर पाकिस्तान के लोगों के खून पसीने की कमाई पाकिस्तानी आर्मी चूसती आई है। अब चालीस प्रतिशत तक बजट पाकिस्तान का पाकिस्तानी आर्मी पर खर्च होता है, लेकिन उसके बावजूद भी पाकिस्तानी आर्मी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में घुसकर किस तरह करप्शन का तांडव मचाती है। और उसके बाद देखा होगा आपने, आज कोई भी पाकिस्तान का जो रिटायर्ड जनरल कर्नल कोई भी पाकिस्तान में नहीं डटा और यह सब विदेश भाग जाते हैं और इनके बच्चों को पहले ही वहां पर सेटल कर लिया जाता है। तो दोस्तों, पाकिस्तान की हालात इस तरह आने वाले समय में काफ़ी और दर्दनाक होगी और अगर यह पाकिस्तानी आर्मी इसी तरह लोगों का खून चूसती रही, बिल्कुल बाज ना आई, तो पाकिस्तानियों के लिए सबसे ज़्यादा खतरा इस आर्मी से ही है। तो देखते हैं पाकिस्तान के लोग कब तक इस आर्मी का जुल्म को सहन करेगी। तो दोस्तों, हम आपके लिए इसी तरह की एक से एक लेटेस्ट वीडियो लेकर आते रहेंगे। प्लीज़ आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा। हमारे हौसला अफजाई के लिए हमारे वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया देना बिल्कुल मत भूलिएगा और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम आपके लिए रोज एक से एक लेटेस्ट वीडियो लेकर आते रहेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।